करते हैं घर की आज की रूटीन। नहीं है लेकिन हैं, बर्तन तो बर्तन ही होते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह पाक का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप सबकी दुआओं से आप सब कैसे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो जो फ्रेंड्स, अभी मॉर्निंग का टाइम तो नहीं है, आफ्टरनून का टाइम हो रहा है, तो बस मैं अभी सोकर उठी हूँ, तो फटाफट जो है घर का काम कर लेते हैं और खाना बना लेते हैं। उससे पहले मैं होंगी फ्रेश। और ये देखें मैं उठी हूँ तो कैसे आके मेरे बेड पे बैठ गया, ये देखें बुबू क्या बात है, चलो उठो चलो उठो। <laughs> तो चलें जी, हाँ, करते हैं घर की आज की रूटीन स्टार्ट और आपके साथ शेयर करते हैं कि आज मैंने क्या क्या किया है, क्योंकि आज सारी सफाई भी मुझे करनी है, बर्तन भी धोने हैं, सब कुछ मुझे ही करना है। तो टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं अपनी रूटीन। और जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगे शेयर भी करते हैं फ्रेंड्स एंड फैमिली में, ताकि वो भी <laughs> मेरे चैनल को जो है वॉच कर सके। तो चलें जी अपनी वीडियो का जो है ना आगाज़ करते हैं। तो जो फ्रेंड्स आज की कुछ रूटीन है होती है यहाँ से स्टार्ट। वैसे मैं मॉर्निंग में तो नहीं उठी थी, हस्बैंड के लिए उठी थी, वो जब खैर से जॉब पे चले गए उसके बाद मैं फिर सो गई। और आज मैं बहुत बेफिक्री की नींद सोई हूँ, क्योंकि मुझे पता था कि आज नसरीन ने भी नहीं आना। जब उसने आना होता है ना तो फिर ज़रा थोड़ी मुश्किल हो रही होती है। तो आ, बस मैं जिसे कहते हैं ना मर कर सोना, <laughs> वो वाली मैंने आज नींद ली है। और आफ्टरनून में मैं उठी थी और उठते साथ ही जो है अभी मैं कर रही हूँ अपने बेड को सेट कर रही हूँ और बेड सेट हो जाता है। और उसके बाद जब घर की छोटी छोटी चीज़ें इधर उधर जो फैली हुई होती हैं वो ठीक हो जाए, जो कपड़े एक्स्ट्रा होते हैं वो हम उठा के अलमारी में रखने हैं, मशीन में डालने हैं, वो जब काम कर लेते हैं ना तो आधे से ज़्यादा काम जो है ना हमारा हो जाता है और घर की सफाई करने में बहुत ज़्यादा जो है ना आसानी हो जाती है।
और जी फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं एक न्यू ऐप के बारे में। क्लाम ऐप है और ये व्हाट्सएप की तरह ही काम करती है, बिल्कुल सिक्योर ऐप है ये। आप इसके अंदर जो है audio call, video call, messages और इसके अलावा आप अपने फ्रेंड्स को जो है रील्स भी सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अंदर अगर आपको किसी को लोकेशन सेंड करनी है आप लोकेशन भी भेज सकते हैं और आप इसके अंदर न्यू न्यू फ्रेंड्स भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है। अगर आपको ये ऐप डाउनलोड करनी है तो आपको ये PlayStore से मिल जाएगी और मेरे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी है। और इसके साथ साथ ये ऐप मैं भी अपने मोबाइल में डाउनलोड कर चुकी हूँ और स्वीटी जी के नेम से जो है इसके अंदर मेरा आईडी होगा, आपको सिंपल इजीली मिल जाएगा। और अभी यहाँ पे बेड सेट तकरीबन हो गया है और अब मैं ब्लैंकेट जो है तय करके रखूँगी। अच्छा, ब्लैंकेट से याद आया कि रात को इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही होती है कि हम ब्लैंकेट जो है साइड पे कर देते हैं। और अब मैं यही सोच रही हूँ कि अब ब्लैंकेट को जो है ना मैं ड्राई क्लीन वाले को दे दूँ और वॉश करके उसके बाद जो है मैं इसको अब संभाल लूँ, क्योंकि सर्दी जो है ना बहुत जल्दी चली गई है। जबकि फ़ेब जो है अच्छा हाथ अच्छा खासा जो है ना ठंडा होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई। अभी मैं काम भी कर रही थी तो स्वेटिंग भी काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। तो अब सोच रही हूँ कि छोटे वाला कंबल जो है ना वो निकाल लूँ या कुल्ट निकाल लूँ। आज जब मैं अपने घर को नीट कर रही थी, सफाई कर रही थी, तो बहुत सी बातें जो है मेरे जहन में चल रही थी और वो यही था कि वीडियो बनाना कितना मुश्किल होता है, व्लॉगिंग करना कोई इतनी आसान बात नहीं होती। आप यकीन करें मेरे चैनल के साथ जो कुछ भी हुआ आ, उसके पीछे बहुत से लोग पड़ गए हुए थे। आ, लोगों के मुंह में आ गया हुआ था मेरा चैनल कि मैं आगे क्यों चली गई, मैं किस तरह आगे चली गई, लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। आप यकीन करें जब मेरे चैनल के साथ हुआ मेरी आंखों में एक भी आंसू नहीं आया। आंसू इसलिए नहीं आया क्योंकि मैंने उससे पहले ही इतना रो लिया हुआ था अपने चैनल को लेकर। एक एक बंदे ने मेरे चैनल को कोसा और मुझे बुरा भला कहा, जबकि हमेशा मैंने लोगों का साथ दिया। तो ये बात बताने का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि मैं अपना रोना धोना आपको सुना रही हूँ, मैं ये बताने लगी हूँ कि कितनी मेहनत लगती है। आप देखें यहाँ पे मैं काम कर रही हूँ, साथ साथ मैं अपना कैमरा भी सेट कर रही हूँ, कैमरा भी रख रही हूँ, जबकि मेरे साथ कोई भी नहीं है कैमरे को पकड़ने वाला, मेरी वीडियो बनाने वाला। तो हमें किस तरह से जो है एक सिंगल लेडी को जो है ना, लेडी <laughs> लेडी बोले, वुमेन बोले, गर्ल बोले, जो भी बोले, उसको व्लॉगिंग करने में कितनी प्रॉब्लम होती है। असल मेहनत हम लोगों की है जिसमें हमने कैमरा भी खुद पकड़ना है, वीडियो भी बनानी है, एडिटिंग भी करनी है, वॉइस ओवर भी करना है और कुकिंग करते हुए भी आपको पता है कितनी मुश्किल हो रही होती है जब हम वीडियो हाथ में पकड़ के काम करते हैं। तो असल मेहनत जो है ये है ना कि वो जो कि तीन तीन चार चार लोग मिलकर जो है व्लॉगिंग कर रहे हैं। मेरी नज़र में वो व्लॉगिंग नहीं है। व्लॉगिंग की असल कीमत जो है ऐसे लोगों को मिलनी चाहिए जो कि बिल्कुल सिंगल काम कर रहे हैं।
मेरी वो सारी मेहनत ज़ाया गई, मुझे इस चीज़ का गम आया, ज़रूर आया। मैं ये नहीं कहूँगी इतना बड़ा जिगरा मेरा नहीं है कि नहीं नहीं मुझे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ा, मुझे कुछ भी नहीं हुआ, फ़र्क मुझे पड़ा। उसके अंदर एक हज़ार से ज़्यादा मेरी वीडियोस थीं, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि मेरा नाम तो बना, मुझे लोगों ने जाना, मुझे लोगों ने पहचाना। आज अगर कोई मुझे पहचानता है तो स्वीटी के नाम से पहचानता है। मैं बाज़ार जाती हूँ, शॉपिंग करने जाती हूँ, मुझे कोई ना कोई ज़रूर मिलता है और वो यही बोलता है कि आप स्वीटी जी हैं, हम आपके व्लॉग्स देखते हैं। मेरे लिए यही बहुत बड़ी बात है। वीडियोस का क्या है, मैं दोबारा बनाऊंगी, दोबारा लगाऊंगी। असल बात होती है नाम की। हम आम लोग जब सोशल मीडिया पे आते हैं, अपना नाम बनाते हैं, हमें इससे बढ़कर और कुछ भी नहीं चाहिए होता कि हमें राह चलते लोग पहचाने कि आप वो है ना जो यूट्यूब पे काम कर रही हैं। ये है असल बात, ये है असल मेरी जीत। मेरा नाम तो कोई नहीं मिटा सका, मेरी पहचान तो कोई नहीं मिटा सका, मेरा चैनल भी नहीं गया, शुक्र है अल्लाह का, चैनल पे मेरी वीडियोस तो मौजूद है। हाँ वो अलग बात है, अर्निंग ख़त्म हुई है। अगर आप ये कहें कि तुमने अर्निंग के लिए दूसरा चैनल बना लिया, तो मुझे आप ये बताएं यूट्यूब पे कौन है जो अर्निंग के लिए नहीं सिर्फ व्यूज़ के लिए काम कर रहा है। यूट्यूब के ऊपर हर कोई इस टाइम अर्निंग के लिए ही काम कर रहा है। और अगर मुझे मेहनत करनी है, अगर मुझे डेली आपको अपनी लाइफ दिखानी है, तो क्यों ना मैं नए चैनल पे दिखाऊं, क्यों मैं इतनी मेहनत करूं पुराने चैनल पे जिसका मुझे कुछ हासिल वसूल भी नहीं होना। तो आ, कुछ लोगों ने ये भी बात बताई, आ, बोली कि जी पैसे के लिए जो है नया चैनल बना लिया। तो हाँ जी भाई, यहाँ पे हर कोई पैसे के लिए ही काम कर रहा है। और अगर कोई मेरे से शॉर्ट आउट भी मांगता है ना, तो वो यही बताता है कि हमारी क्या क्या मजबूरी है। व्यूज़ क्या रोना किसी को भी नहीं है यहाँ पर, यहाँ पे हर कोई मेहनत सिर्फ पैसे के लिए ही कर रहा है। और अगर कोई ये बोले कि तुम्हें किसी चीज़ की कमी है, कमी इस दुनिया में किसी को भी नहीं है। हर इंसान रात को अच्छा खाकर ही सोता है, क्योंकि ये वादा अल्लाह पाक ने अपने बंदे से किया है। कोई भी भूखा नहीं सो सकता। लेकिन आज का जो दौर आ गया है, वो मियाँ बीवी अगर मिलकर काम करेंगे तो ही आप एक अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं। घर से बाहर निकलना, घर से बाहर जाकर काम करने से बेहतर है कि अगर आप घर में रहकर चार दीवारी के अंदर बैठकर अपने घर को भी साफ़ सुथरा रखें और आप अपनी लाइफ दूसरों के साथ शेयर भी करें आपकी वजह से। और लाइफ शेयर करने का मतलब ये भी नहीं होता कि आप अपनी ज़िंदगी की हर अच्छी बुरी ऐसी वैसी बात यूट्यूब पे लाकर रख दे। अपनी आप पॉजिटिव बातें जो है यूट्यूब के ऊपर लेकर आए। बाकी जो नेगेटिविटी है वो तो हमारे इर्द गिर्द चारों तरफ हर वक्त रहती है, वो हम पे डिपेंड करता है कि हमने अपनी लाइफ को किस तरह से गुजारना है, किस तरह लेकर चलना है। तो बस मेरा एक छोटा सा यही मैसेज था कि न्यू चैनल मेरा बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि अगर मुझे मेहनत करनी है, अपनी रूटीन आपके साथ दिखानी है, तो फिर क्यों ना मैं नए चैनल पे काम भी करूं, अर्न भी करूं और आपके साथ जो मेरा एक राब्ता बन गया है, जो एक कनेक्शन है, वो बिल्कुल भी ना टूटे। हम इसी तरह जो है मिलते रहें और एक दूसरे के साथ जो है राब्ते में रहें।
और जी हाँ, पूरे घर की सफाई जो है हो चुकी है और अब मैं जाऊंगी किचन में और किचन में जाती है जल्दी से जो है मैं खाना बनाऊंगी, साथ साथ बर्तन धो लूँगी। बर्तन इतने ज़्यादा नहीं है लेकिन हैं, बर्तन तो बर्तन ही होते हैं। <laughs>
उसको छुपा कर मैं से कहीं ले चलूं कहीं दूर, आँखों के प्यालों से पीती रहूँ तेरे चेहरे का नूर। इस ज़माने से छुप कर पूरी कर लूँ मैं हसरत इन दिनों दिल मेरा मुझसे है कह रहा, तू ख्वाब सजा, तू जी ले ज़रा।
और जी बस आ, सोचा एक सॉन्ग प्ले कर लेते हैं और साथ साथ जो है आ, अब किचन में मैं आ गई हूँ, खाना बनाने लगी हूँ। आज खाने की बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी कि मैं आज क्या बनाऊँ, तो मैंने सोचा कि आज बना लेते हैं आलू मटर का सालन और ये भी खाने में बहुत मज़े का लगता है। तो बस सिंपल सी इसकी रेसिपी है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और सब कुछ जो है ना मेरा पहले से डन होता है। आजकल प्याज बहुत ख़राब आ रहे हैं मार्केट में, आधे आधे से ज़्यादा प्याज जो है ना वो कटिंग में ही ज़ाया हो जाता है। ऊपर से दिखने में ऐसा लगता है कि बिल्कुल ठीक है और जब हम कटिंग करने बैठते हैं उसके अंदर से पता नहीं ग्रीन ग्रीन येलो येलो पता नहीं कौन सी जो है प्याज निकल रही होती है। तो अभी मैंने ना टमाटर काट के इसके अंदर ही मैंने नमक मिर्च हल्दी सूखा धनिया सब कुछ ऐड कर दिया था और मैंने कहा था इसके साथ ही मैं फिर ऐड कर दूँगी, क्योंकि वीडियो बना रही थी ना साथ साथ तो मोबाइल हाथ में था, प्रॉब्लम हो रही थी। तो बस यहाँ पे मसाला मेरा भुन जाएगा, इसके अंदर ही फिर मैं ऐड कर दूँगी। जब मेरा मसाला पक जाएगा पानी इसके अंदर मैं ऐड करूँगी ताकि ये लगे नहीं, और बाद में इसकी भुनाई करूँगी और भुनाई करने के बाद मैं इसके अंदर मटर ऐड कर दूँगी। आज आपने अपने घर में क्या बनाया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह पाक अपने बंदे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है और सत्तर माओ से ज़्यादा जो है अल्लाह पाक अपने बंदे से मोहब्बत करता है। और जब अल्लाह पाक अपने किसी बंदे को आजमाइश में डालता है ना तो उसको अजियत देने के लिए नहीं डालता, बल्कि कुछ सिखाने के लिए डालता है। जितनी जल्दी अगर हम सीख जाएंगे उतनी जल्दी वो दूर हो जाएंगी। तो ये बात आपको बताने का मकसद ये है कि अगर मेरे पे आजमाइशें आई हैं ना तो आप यकीन करें मैंने इतना कुछ सीखा है, इतना कुछ सीखा है कि मैं आपको बता नहीं सकती। और मैं अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि इन सारी आजमाइशों में सबसे पहले जो मेरे इर्द गिर्द मुनाफिक थे, मुनाफिक लोग जो हैं वो मेरे से दूर हो गए और मेरी ज़िंदगी जो है ऐसी हो गई है, आप यकीन करें इतनी खूबसूरत हो गई है कि मुझे ऐसा लगता है कि शायद
ज़िंदगी का आगाज़ जो है ना, असल ज़िंदगी के मायने क्या है वो ये है कि आपके इर्द गिर्द जो आस्तीन के सांप होते हैं, जो ऊपर कुछ, पीठ पीछे कुछ, अंदर कुछ, वो अब मेरी ज़िंदगी में नहीं रहे। तो कोशिश करें कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगी में कम से कम दोस्त बनाएं, एक दो से ज़्यादा अपने इर्द गिर्द दोस्त नहीं रखें, हजूम बिल्कुल भी नहीं रखें। और अगर आपको दोस्ती का बहुत शौक़ है तो अपने बहन भाई, माँ बाप, खाविंद, बच्चे, इनसे बेहतरीन दोस्त आपका इस दुनिया में कोई हो ही नहीं सकता। तो आ, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल का सुनते ही मुझे कॉल्स की, मैसेजेस किए और मुझे ढेरों दुआएं दी। तो मेरी नज़र में बेहतरीन दोस्त मेरे आज से वही हैं, मेरे मुखलिस, मेरे मोहसिन वही हैं। और मैं आप सबका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मुझे बेतहाशा हौसला दिया, हिम्मत दी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और जी बस यहाँ पे मेरी आज की रूटीन यही थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर की है, जिसमें मैंने अपने घर की सफाई की है और किचन नीट किया है, खाना बनाया है। तो बस हस्बैंड के आने से पहले पहले जो है ना मैं अपनी व्लॉगिंग और ये सब कुछ कर कर लेती हूँ, ताकि जब वो आएँ तो फिर मैं उनके सामने मोबाइल नहीं पकड़ती, मोबाइल बहुत कम यूज़ करती हूँ, क्योंकि फिर वो एक फ़ैमिली टाइम होता है और I think हमें कुछ टाइम के लिए जो है ना फैमिली टाइम भी ज़रूर करना चाहिए। तो बस अब किचन जो है मैं यहाँ पे नीट कर लूँगी। आप ये जो शेल्फ़ देख रहे हैं ना, आप यकीन करें ये इतनी ज़्यादा गंदी हो जाती है ना कि मैं इससे इतना ज़्यादा परेशान हो गई हूँ। मैं इतना साफ़ करती हूँ लेकिन इसके ऊपर जो है ना फिर से निशान आ जाते हैं। तो आ, कोई हल हो इसका तो बताइएगा, मैं इसका क्या करूँ। मैं साफ़ कर करके थक गई हूँ, मेरे हाथ गल गए हैं, लेकिन ये शेल्फ़ ही कुछ इस तरह की है कि इसके ऊपर जो है ना स्टेन लग जाते हैं। तो खैर अभी जो है मैंने साफ़ कर लिया है और इसका स्पंज अलग है, बर्तन धोने वाला स्पंज जो है मेरा अलग है। तो यहीं पे मेरा आज का व्लॉग भी होता है दी एंड। अगर मेरा आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक आप लोग बिल्कुल भी नहीं करते, लाइक करना भी भूल जाते हैं और सब्सक्राइब करना भी भूल जाते हैं। वीडियो आप लोग देख लेते हैं लेकिन आपका शायद दिल ही नहीं करता मुझे सब्सक्राइब करने पे, शायद मैं आपको पसंद ही नहीं हूँ। अगर नहीं पसंद हूँ तो आज आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि स्वीटी सॉरी आप हमें पसंद नहीं हैं। तो खैर आज का व्लॉग होता है यहीं पे दी एंड। अपनी दुआ में रखिएगा याद, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के साथ अगर अल्लाह पाक ने सेहत वाली ज़िंदगी अता की तो इंशाअल्लाह। अब दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।